Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएंगे गोभी मटर की सब्जी, लेकिन कुछ अलग तरीके से। अगर आप एक बार इस तरीके से गोभी मटर की सब्जी बना लेंगे तो हर बार इसी तरीके से ही बनाएंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पीस गोभी का लिया है, ये एक किलो के करीब गोभी है। इसको मैंने अच्छे से धो लिया है और इसके नीचे जो डंठल थे वो मैंने सारे निकाल दिए हैं। और अब अब हम क्या करेंगे, अब इस गोभी को हम कद्दूकस करेंगे। तो यहाँ पर मैंने कद्दूकस ले लिया है, मोटे वाली साइड से ही हम इसको कद्दूकस करेंगे। तो अब हम गोभी को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे। तो ये देखिए, मैंने गोभी को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें मैंने दो चम्मच ऑयल के डाल दिए हैं और अब हम ऑयल को गर्म करेंगे। तो यहाँ पर ऑयल जो है वो हमारा गर्म हो चुका है और अब हम इसमें डाल देंगे कद्दूकस की हुई गोभी और अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। इसे अच्छे से चलाएंगे और इसको अच्छे से भून लेंगे। इसको भूनने से क्या है, इसका जो कच्चापन है वो दूर हो जाएगा और इसका टेस्ट है वो भी बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए, ये गोभी को मैंने अच्छे से भून लिया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे इस पैन में से निकाल लेंगे। तो इसे मैं एक प्लेट में निकाल लूंगी। तो चलिए अब गोभी के लिए तड़का तैयार करते हैं। तो मैंने वही सेम पैन लिया है और इस पैन में मैंने डाल दिए हैं दो बड़े चम्मच भरकर ऑयल के और ऑयल को अब हम गरम करेंगे। तो ये ऑयल हमारा गरम हो चुका है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ चम्मच जीरे का। जीरा भूनने के बाद अब हम इसमें डालेंगे हरी मिर्ची। दो हरी मिर्ची ली थी जिनको कि मैंने बारीक काट लिया है और अब हम इन दोनों को अच्छे से भून लेंगे। और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी हींग। थोड़ा सा हींग का पाउडर डाल दिया है और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हींग का पाउडर डालने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा अदरक और लहसुन का पेस्ट। अदरक और लहसुन के पेस्ट को अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, अदरक और लहसुन का पेस्ट हो गया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी तीन बारीक कटे हुए प्याज। ये देखिए, मैंने तीनों प्याज इसमें डाल दिए हैं चॉप करके और अब हम प्याज को तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो ये देखिए, ये प्याज हमारे अच्छे से हो गए हैं। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी पाउडर का और साथ ही में मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का और अब इन दोनों को डालकर हम इसे भी अच्छे से भून लेंगे। तो अब ये हमारा मसाला हो गया है और अब मैं इसमें डाल दूंगी तीन टमाटर और टमाटर डालने के बाद अब हम इस मसाले को पाँच मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। तो टमाटर हमारे हो गए हैं। तो अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कप से थोड़े से कम बॉइल्ड मटर। आप फ्रेश मटर लें और उसको थोड़ा बॉईल कर लें और फिर इसमें डाल दें। और अब हम मटर डालकर भी इसे अच्छे से चार से पाँच मिनट के लिए भून लेंगे ताकि मटर जो है वो अच्छे से मसाले में सेट हो जाए। तो ये मटर डालकर मैंने इनको अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे रोस्ट की हुई गोभी। तो ये सारी गोभी मैं इसमें डाल दूंगी।
और अब गोभी डालने के बाद इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें। तो अब गोभी को मैंने मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच भरकर धनिया पाउडर का। साथ ही में हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा नमक मैं और डाल रही हूँ इसमें। अब मैं डाल रही हूँ इसमें लाल मिर्ची का पाउडर और साथ ही में हम डाल देंगे इसमें आधा चम्मच गरम मसाले का। और अब इन सब मसालों को डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये मसाले मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ कसूरी मेथी। इसको हाथों पे रब करके थोड़ा सा फिर मैं इसमें डाल रही हूँ। कसूरी मेथी से इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा और इसको अब अच्छे से मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर के लिए ढक कर पकाएंगे। तो ये गोभी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसको दो मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। तो अभी इसको एक बार ढक्कन उतार कर फिर से इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो ये गोभी हमारे अच्छे से मिक्स हो गई है और अब लास्ट में मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा किचन किंग पाउडर। इससे इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और लास्ट में इसके फ्लेवर को बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देंगे धनिया पत्ता। ये देखिए मैंने इसमें धनिया पत्ता डाल दिया है और अब इसको अच्छे से मिला लें। तो धनिया पत्ता मिक्स करने के बाद ये हमारी gobhi matar ki sabji जो है वो एकदम तैयार है। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारी gobhi matar ki sabji जो है वो एकदम तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी बनती है। तो मिलते हैं हम हमारी अगली वीडियो में। तब तक stay safe, stay healthy and thanks for watching my video. Bye bye.